आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और जैसा कि आप सभी को पता है कि अब हमारी तरफ से खान ग्लोबल स्टडीज की तरफ से आप लोगों के लिए एलपी और टेक 2024 की भरती के लिए नया बैच आ रहा है जिसके बारे में खान सर ने अभी एक दिन पहले ही एनॉंस्मेंट कर दिया था तो उसी के बारे में चर्चा करने के लिए हम और सर आपके पास आए हैं तो सर एक बार सभी बच्चों को जोड़ा तरीके से आप मोटिव कर दीजे बिल्कुल देखो बहुत आप लोग जो है तरीके से त्यारी अगर करना चाहते हैं तो हम लोग आपके लिए एकदम तयार हैं और एक सिलसले बार ढंग से रोड मैप लेकर ब्लूप्रिंट लेकर आया है और पूरी बात आपको बताएंगे एक सटिक रननिती क्या हो नीची कैसे हम लोग बढ़िया से त्यारी कर सकते हैं और यह है यह चीजय अगर आप सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो ऐसा तपना भी पड़ेगा तो उस तरीके से अगर आप चाहते है हैं कि अपने आपको प्रूफ कर दें तो मेहनत करने का घड़ी आ गया है बांकि हर चीज जो है पीछे छोड़ देना पड़ेगा तो आगे हम सब सबसे पहले तो सबसे पहले जो फस्ट और सेकेंड उसकी तयारी के बात चल रही थी तो जो हमारा बैच आएगा बच्चों उसमें सिबीटी वन सिबीटी टू दोनों की साथ में ही तयारी आप लगों को यहां पर कराई जाएगी और यह एक तरीके से फॉर्मिट है जो की एक पर होता है जैसे मैस होगया आपका रिजनिंग मेंटल अबिलीटी जनरल साइंस हां जनरल साइंस को लेकि लोगों बच्चों को बहुत ही कंफ्यूजन था कि यहां पर लिखा है फिजिक्स केमेस्ट्री एंड लाइफ साइंस तो जब मैंने यहां पर छोटा सा इवेंट कि बच्चे कहा रहे थे कि भाए और अब लाइफ साइंस लेख़ा है तो लाइफ साइंस ही भालो जी है ठीक है तो बाइलोजी का पौर्शन बहुत इंपोर्टंट है और लास्ट टाइम जितने भी रेलवे को एक्जाम सुमय है उस legit बोहुत इंपोर्टंस उसकी ठीक है पर इसके अलावा आपका जनरल अवेर्नेस जिसमें आम करन्ट अफेर वगरा पड़ते हैं फिर जो सिबीटी वन कर लेंगे उनका शुरू हो चाहेगा सिबीटी टू चीक है सिबीटी टू में भी आपको पता है कि दो पेपर वगरा होते हैं जहां पर आपका सिलेबस दिया है मै प्रयास जारी रहेगा और आपको ज्यादा टेंसन लेना नहीं है उसके लिए हम लोग उसके लिए लगे हुए हैं ठीक है ना और इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो यह चलो आगे की चीज है यह टेक्निशन वाला जो टाइम लाइन था वो उसका है जैसा कि आपको पता है कि एक इंप्लाइमेंट निउज में भी आ गया है कि 9 मार्स से लेके 8 अफरिल के बीच इसका जो है प्रॉसस चलेगा तो उस बैच के बारे में हम फ्रह से पहले बता जाते हैं फिर इनको मोटिवेट करेंगे कि आप जो है कैसे मतलब तयारी कर सकते हैं और क्या-क्या वीनर बनने के लिए आपको दिमाग में रखना ठीक है तो सर ने ही नई ट्रीक बनाई है सर ही इसके बारे में बताएंगे पर यहां पर सबसे पहले हमारी टीम कुछ इस तरीके से है बच्चों और खान सर के नेत्रित्व में उन्ही के मांग दर्शन में यह सारा सब कुछ चलेगा मैं काफी ज़्यादा कमेंट्स भी यहां पर देख पारी हूं उसमें बच्चे पूछ रहे हैं कि खान सर नहीं बिल्कुल पढ़ाएंगे बिल्कुल पढ़ाएंगे आपका मांग दर्शन यहां पर करते रहेंगे और बाकी सब्जेक्ट्स हम सभी टीचर्स यहां पर आप लोगों के साथ हैं अच्छा कुछ बच्चे कहते हैं कि मैं ठ्योरी क्लास प्रैक्टिस सेशन प्रैक्टि करवा देंगे आप उससे भी डारेक्ट जा सकते हैं रेलवे की तैयारी करने वाले बच्चे और जैसे कि आपको पता है कि सर रीसनिंग पढ़ाते हैं और चार बजे से सर की क्लास होती है पांच बजे से मेरी क्लास होगी उसके बाद साथ बजे से हाँ केमेस्ट्री फिजि हो रहा है बेस फरवरी से ठीक है यहां पर लिखा है हिंदी मीडियम बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों का बहुत क्वेरी आ है तो बच्चों आप लोग परिशान मत हो साथ लेके चलेंगे अगर आप इंग्लिश मेडियम वाले बच्चे हैं तो आपको यहां पर बिल्कुल भी दुखी होने की जुरुरत नहीं है क्योंकि आप सभी को पता है कि हम सबी टीचर्स इंग्लिश में बढ़ाते हैं मतलब हिंदी प्लस इंग्लिश तो मीडियम का कोई यहां पर मेरे ख्याल से दिक्कत आप लोगों को नहीं होगी एक्चली क्या है ना देखो यह रेलवे का जो एक्जाम होता है वह इंग्लिश जिनका कमजोर है वही भरते हैं जैनरली जैनरली क इसके वीडियो सेक्षन में जाएंगे उसमें बहुत सारा वीडियो किया गया है अब हम आपको थोड़ा सा यह बता देते हैं कि देखो एक चीज आपको हम समझाना चाहेंगे यह थोड़ा हम बैठ रहे थे मैं से मैं का क्लास था हम बोले कुछ तो बच्चों के लिए करें लिए मैं के साथ हम सेर भी किये थे कि सी से यहां पर कॉंसेट है ठीक है कि आपका जो कॉंसेट है अगर ऋगर बन जाएगा बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं मतलब मेरा कहने का यही मतलब है कि जब युद्ध होता है तो तुरंट हम यहां पर गोली चलाना नहीं सिखते जब हमें युद्ध की तयारी करनी होती है तो उसकी तयारी बहुत टाइम पहले से शुरू हो जाती है तो अगर आप वाकई में रेलवे की तयारी कर रहे हैं एलपी में प्रॉपर आप यहां पर सेलेक्शन लेना चाहते हैं तो तैयारी अभी सही आपको करनी पड़ेगी और एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है एक डिस्पी प्लेन बिल्कुल जिसमें सबसे पहले आपको कॉंसेप्ट यहां पर समझ में आना चाहिए जैसे एक दो कर्के अगर नहीं परोगे तो देखे अगर हमेशा यह कहेगा जैसे एक मजाख वाली बात होती है कि लोग पढ़ाते हैं कि बच्चे को मेमना कहते हैं तो बच्चे कंफियोस हो जाते हैं तो वही चीज़ आप लोगों को यहां पर पढ़ना है कि पहले आपको कॉंसेप्ट जो अपना है वो यहां पर पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा देन प्रैक्टिस सेशन आप लोगों का चलेगा यूटूब पे चलेगा ठीक है अप्लिकेशन में चलेगा और फिर आपका रिविजन यहां पर चलेगा और यह हम ऐसा समझते हैं कि अगर आप लोग महिनत करेंगे तो सेलेक्शन होना तै है और इसलिए हम लोग एकदम जी जान लगाकर 20 तारीक से ट्वंटी तो फैब से जो आपके साथ लगेंगे आपको एकदम बिल्कुल भी परिशान नहीं होना है बस कॉपी पैन साधा साधा कॉपी दो चार जो जो सब्जेक्ट्स हैं वो र चलिए उसको सोचते रहने से काम नई होगा वीनर मानना होगा आज से वीनर मान के चलना पड़ेगा और आपको यह रुकावट नहीं होता है डिसकस्तन नहीं डिसीजन लेना पड़ेगा और लास्टली बात अपने खुसी के लिए किसी भी इवेंट और इनसान और इन माता-पिता को देखिए और यह सोचिए कि मैं अगर सेलेक्शन ले लेता हूं तो मेरे माता-पिता की जो इज्जत है वो कहां से काम पहुंच जाएगी ठीक है तो उम्मीद करते हैं कि जो हम आप लोगों को यहां पर समझाने आये थे बताने आये थे वह आप लोगों को समझ आया होगा और हमारा जो यह नया बैच है यह 20 वरवरी से शुरू हो रहा है तो मेरा सबको यही सजेशन है कि आप लोग पहली क्लास से ही पहुंचिए ठीक है कई बार मैंने देखा है कि जब सब्सक्राइब में वह बिल्कुल भी नहीं पड़ पाते हैं तो कोशिश करें यहां पर कि पहली क्लास से ही यहां पर आप आईए और अपनी एक सीट पक्की करें बिल्कुल तो चलिए मिलते हैं फिर 20 तारिक से नए जोस्तने नए ताकत के साथ और आपको पता ही है अप्ल